हेलो गाइस मेन नाम है सुझल جैसवाल Championship單 आपका स्वागत है आज ने इंटर्स्टिंग क्लास में आज की वीडियो इंटर्स्टिंग इसलिए होने वाली है क्योंकि आज वीडियो में ज्यारेथ काल जानेंगे अगar प्याज टी करते हैं तो पांच सालों के दोरान आपको कितना amount मिलता है YouTube पर बहुत सी वीडियो जे कुछ लोग कहते हैं 20 रुपे मिलते हैं कुछ लोग कहते हैं 25 लाग तो कुछ लोग कहते हैं 30 लाग आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपको total कितना amount मिलेगा इसमें मैंने एक छोटे से छोटे amount को लेकर बड़े से बड़े amount को calculate किया है पूरी calculation मैंने अपनी इस वीडियो में की है आपको मैं दिखाऊंगा एक PDF के माध्यम से जहां छोटी सी छोटी चीज को मैंने जोड़ा है और हमें पता चलेगा जब हम starting के दो सालों में JRF होते हैं तो हमें दो सालों में कितना amount मिलेगा फिर जब हम senior researcher बन जाते हैं senior research fellow बन जाते हैं अगले तीन सालों में हमें कितना पैसा मिलेगा और JRF और SRF को calculate करके हम पूरे 5 साजों का भी amount निकालेगे यहाँ पर बहुत से बच्चों में confusion होती है कि HR कितना percent मिलता है देखिए भारत में कुछ cities ऐसी है जहाँ पर HR 9% मिलता है कुछ cities ऐसी है जहाँ पर 18% और कुछ cities ऐसी है जहाँ पर HR 27% मिलता है तो हम इन सभी जगों के बारे में भी जानेंगे कि आपको कहाँ पर admission लेना चाहिए किस जगा को आप avoid कर सकते हैं ताकि HR आपको जादा मिल सके इन सभी बातों के बारे में हम जानेंगे contingency के बारे में जानेंगे मैं आपको एक एक चीज आज की इस वीडियो में बता दूँगा अगर आप JRF हैं या फिर आपका result आने वाला है या आपको समय के बाद JRF होना चाहते हैं या आप JRF की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ ये वीडियो आपके लिए एक motivation का काम करेगी क्योंकि जब आपके सामने एक amount आएगा ना last में निकल कर तो आपको अपने आप पढ़ने का मन करेगा तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं और एक-एक calculation में आपको आज किस वीडियो में दिखाता हूँ सबसे बहले देखते हैं कि JRF को पर मंद कितने पैसे मिलते हैं और SRF को पर मंद कितने पैसे मिलते हैं तो JRF का tenure आपका 2 years के लिए रहता है और आपको पर मंद यहाँ पर 37,000 रुपे मिलते हैं इसके बाद जब आप upgrade हो जाते हैं JRF से SRF में चले जाते हैं तो जो अगले 3 साल आपके होते हैं PhD के उसमें आप SRF बन जाते हैं Senior Research Fellow बन जाते हैं तो यहाँ पर अब यह fellowship का amount बढ़कर 37,000 से 42,000 रुपे पर मंद हो जाता है JRF और SRF के समाउन के साथ आपको contingency भी दी जाती है जब आप JRF होते हैं तो शुरुवाती 2 सालों में आपको 10,000 रुपे पर एनम मिलते हैं मतलब पहले साल आपको 10,000 रुपे मिलेंगे फिर दूसरे साल आपको फिर से 10,000 रुपे दिये जाएंगे अब जब आप JRF से SRF हो जाते हैं तो अगले 3 सालों तक आपका यह एमाउन बढ़कर 10,000 रुपे से 20,500 रुपे हो जाता है अब अगले 3 सालों में आपको 20,500 प्लस 20,500 प्लस 20,500 प्लस 20,500 रुपे दिये जाएंगे अब HRF की बात कर लेते हैं HRF मतलब house rent allowance अब इंडिया में कुछ cities ऐसी है जहाँ पर HRF 27% मिलता है उन cities को X केटिगरी में डाला गया है कुछ cities ऐसी है जहाँ पर HRF 18% मिलता है तो उन्हें Y केटिगरी में डाला गया है और जहाँ पर HRF 9% दिया जाता है उन्हें Z केटिगरी में डाला गया है यह पुरानी PDF है इसलिए यहाँ पर 24, 16 और 8% लिखा है लेकिन अब यह amount बढ़कर हो चुका है 27%, 18% और 9% आईए हम देख लेते हैं कि भारत के किन किन राज्यों में कौन कौन सी city X category में आती है कौन सी city Y category में आती है और कौन सी city Z category में आती है अब नीचे दियेगा इस चार्ट में X category दे रखा है और Y category दे रखा है यहाँ पर X category की cities आपको बता दी गई है और Y category की cities बता दी गई है अब इन्हें छोड़कर जितनी भी cities बचती हैं वो सब Z category में आएंगी और वहाँ पर HR आपको 9% दिया जाएगा आई हम इसे और अच्छे से समझते हैं जैसे दिल्ली X category में आता है अगर दिल्ली की आप किसी उनिवस्टी से PhD करते हैं तो यहाँ पर आपको HR 27% दिया जाएगा अगर हम गुजरात की बात करें तो गुजरात में अगर आप एहमदाबाद से PhD करते हैं तो यहाँ पर एहमदाबाद X category में आता है इसलिए आपको यहाँ पर HR 27% दिया जाएगा लेकिन अगर आप राजकोट, जामनगर, भावनगर, वडोदरा या सूरत से PhD करते हैं तो यह cities Y category में आती है तो यहाँ पर आपको HR 18% दिया जाएगा अब इन cities के अलावा गुजरात में जितनी भी cities हैं वो सब Z category के अंतरगत आती है और यहाँ पर आपको HR 9% ही दिया जाएगा अगर हम मध्यप्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ पर X category में कोई भी city नहीं आती है जबकि Y category में ग्वालियर, इंदोर, भोपाल, चबलपूर और उजेन आदी शहर आते हैं तो यहाँ पर आपको HR 18% मिल जाएगा लेकिन अगर आप मध्यप्रदेश में इन शहरों को छोड़कर किसी और शहर से PhD करते हैं तो वो Z category के अंतरगत आएगा और आपको वहाँ पर HR 9% ही दिया जाएगा X category में बहुत कम शहर आते हैं जैसे West Bengal में कौलकाता, तैलंगाना में हैदराबाद, तमिलनाडू में चैन्नाई, महारास्ट्रा में Greater Mumbai और पूने, करनाटका में बेंगलूरू, गुजरात में एहमदाबाद और दिल्ली यहाँ पर आपको HR 27% मिल जाएगा I hope आपको यह चार्ट समझ में आ गया होगा, आप अपने अपने राज्जी को यहाँ पर देख सकते हैं, अपने अपने शहर देख सकते हैं कि वो किस केटेगरी में आते हैं आईए अब हम चलते हमारी calculation की दरब, जिसका आप सभी को इंतजार है जैसा कि मैंने आपको बताया, जे आरेफ को 36,000 रुपे पर मंत मिलते हैं और contingency per annum आपको 10,000 रुपीज मिलती है अगर हम इस amount में HR-A को जोड देते हैं, तो आईए देखते हैं पर मंत आपको कितने रुपे मिलेंगे assume करिए आप Z category वाली city से PhD कर रहे हैं और आपको 9% HR-A मिल रहा है तो आपका amount निकल कर आएगा 3,300 रुपे अब अगर आप इस amount को अपने जे आरेफ के पर मंत वाले amount के साथ जोड देंगे तो आपको मिलेंगे 40,330 रुपे पर मंत अगर यही आप Y category वाली city से PhD कर रहे हैं तो HR-A आपको 18% मिलेगा और यहाँ पर HR-A का amount निकल कर आएगा 6,660 रुपे अगर आप इसे जे आरेफ के amount के साथ जोडेंगे तो पर मंत आपको मिलेंगे 43,660 रुपे यही अगर आप X category वाली city से PhD कर रहे हैं तो यहाँ पर HR-A का amount निकल कर आएगा 9,990 रुपे और आपको पर मंत मिलेंगे 46,990 रुपे आईए अब हम देखते हैं कि total of first two years मतलब शुडवाती दो सालों में आपको कितना amount मिल जाएगा अज्यूम करिए आप Z category वाली city से PhD कर रहे हैं तो HR-A plus contingency plus पर मंत मिलने वाले रुपे को मिला दे तो आपको दो सालों में 9,87,920 रुपे मिल जाएंगे वही अगर आप Y category वाली city से PhD कर रहे हैं तो आपको शुरुवाती दो सालों में 10,67,840 रुपे मिलेंगे अगर आपकी city X category में आती है तो यहाँ पर आपको शुरुवाती दो सालों में 11,47,760 रुपे मिलेंगे आज की इस वीडियो में हम केवल लाखों में बात करेंगे हजारों में नहीं क्योंकि हमने इतनी मेहनत किये तो इतना तो बनता ही है यह तो अभी केवल में आपको JRF के शुरुवाती दो सालों का एमाउन बताया है आईए आप देखते हैं अगले तीन सालों में जब आप SRF हो जाएंगे तो यह एमाउन बढ़कर कितना हो जाएगा फिर हम टोटल पांच सालों का भी एमाउन निकालेंगे चलिए देखते हैं JRF के बाद जब आप SRF में कनवर्ट हो जाते हैं तो आपकी धनराशी भी बढ़ जाती है 37,000 रुपे से बढ़कर यह हो जाती है 42,000 रुपे पर मंद कंटिंजन्सी 10,000 रुपे से बढ़कर हो जाती है 20,500 रुपे पर एनम पर अगर मैं इस एमाउंट में HRF भी जोड़ दू तो आईए देखते हैं टोटल एमाउंट हमारा क्या निकल कर आता है पर मंद 9% HRF के साथ आपको मिलेंगे 3780 रुपे अब अगर हम इसमें 42,000 रुपे और जोड़ देते हैं तो आपको 45,780 रुपे पर मंद मिलेंगे अगर हम 18% HRF को लेकर चलें तो इसमें HRF को जो एमाउंट होगा वो होगा 7,560 रुपे और पर मंद आपको 59,560 रुपे मिलेंगे वही अगर हम 27% HRF जोड़ेंगे तो आपको 11,340 रुपे मिलेंगे वहीं अगर हम इसे परमंथ वाले एमाउंट में जोड़ देंगे तो आपको 53,340 रुपे परमंथ मिलेंगे आईए अब हम लाश्ट के 3 सालों में SRF के दोरान आपको कितना एमाउंट मिलेगा उसका टोटल निकालते हैं फिर हम पूरे 5 सालों का टोटल भी निकालेंगे तो SRF के एमाउंट में अगर अब हम कंटिंजेंसी जोड़ देते हैं HR जोड़ देते हैं और उसका मल्टिप्लाइ कर देते हैं 36 से क्योंकि 3 सालों में 36 महीने होते हैं तो हमारा 3 सालों का टोटल एमाउंट निकल जाएगा तो देखिए अगर आप Z केटेगरी से PhD कर रहे हैं तो आपको 45,780 रुपे पर मंद मिलेंगे अगर हम इसमें 36 का मल्टिप्लाइ कर देंगे तो हमें पता लग जाएगा कि 3 सालों में आपको केतना एमाउंट मिलेगा तो वो निकल कर आएगा 16,48,080 रुपे अब अगर हम इसमें 20,500 प्लस 20,500 प्लस 20,500 करके कंटिंजेंसी का एमाउंट जोडेंगे तो टोटल होगा 61,500 रुपे अगर हम इनका भी टोटल कर देंगे तो आपको मिलेंगे टोटल 17,9,580 रुपे ये आपको तब मिलेंगे जब आप Z केटेगरी वाली सिटी से पिएजडी कर रहे हैं अगर यही आपकी Y केटेगरी वाली सिटी होती तो आपको टोटल 3 सालों में मिलते 18,45,660 रुपे अगर आप X केटेगरी वाली सिटी से पिएजडी कर रहे होते तो लाश्ट के 3 सालों में आपको 19,81,740 रुपे मिलते इतना बड़ा एमाउंट सुनके कितना मज़ा आ रहा है न जो अभी J-R-F कर चुके हैं या रिजल्ल के बाद जिनका J-R-F होने वाला है या फिर जो नेट J-R-F की तैयारी कर रहे हैं उनका टार्गेट है J-R-F को फोड़ना उनको तो ये वीडियो देखने के बाद काफी motivation मिलने वाला है और जो JRF कर चुके हैं मेरी तरह उने तो काफी खुशी मिलने वाली है और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक good news ओर दूँगा जिससे ये amount आपका बड़ भी जाएगा तो आप उसके लिए इंतजार जरूर करना लेकिन अब हम देखते हैं कि टोटल 5 सालों में आपको कितना amount मिलेगा अब हम JRF और SRF को जोड देते हैं आईए देखते हैं क्या धमाका होने वाला है 5 सालों का टोटल अब हम कर लेते हैं अगर आप Z category वाली city से PhD कर रहे हैं तो JRF के दोरान आपको मिलेंगे 9,87,920 रुपे प्लस SRF के दोरान अगले 3 सालों तक आपको मिलेंगे 17,9580 रुपे और अगर हम टोटल इसका करते हैं तो amount निकल कर आएगा 26,97,500 रुपे ये amount आपको मिलेगा आपकी PhD के दोरान अब अगर यही आप Y category से PhD कर रहे होते तो आपको मिलता 10,67,840 रुपे जयारेफ के दोरान फिर अगले 3 सालों में SRF के दोरान 18,45,660 रुपे तो टोटल 5 सालों में आपको 29,13,500 रुपे मिलते अगर हम X category वाली city से PhD करते तो जयारेफ के दोरान हमें मिलता 11,47,760 रुपे SRF के दोरान हमें मिलता 19,81,760 रुपे अगर हम इसे कंबाइन कर देते हैं तो टोटल 5 सालों में आपको 31,29,500 रुपे मिलते I hope आपको ये amount सुनकर अच्छा लगा होगा आपको motivation मिली होगी कि हमें एक सही exam की तयारी कर रहे हैं यकीन माली अगर आप J.R.F. qualified कर लेते हैं न तो ये amount आपको आने वाले 5 सालों में मिलेगा और ये आपकी जिन्दगी भी बदल कर रख देगा क्योंकि अभी तक आपका जो lifestyle था और इसके बाद जो lifestyle होगा उसमें काफी अंतर आ जाएगा क्योंकि एक यंग बच्चे के लिए सबसे बड़ी problem होती है financial problem उसके सामने कई आती है वो सोचता है कि कब तक मैं अपने family member से पैसे लूँगा कब तक पापा मुझे phone paper पैसे transfer करते जाएंगे कभी तो ये चीज रुकनी चाहिए न तो अगर आप J.R.F. qualified कर लेते हैं न तो ये सारी समस्याएं आपकी खत्म हो जाएगी तो मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि 6 महीने से 1 साल अपने आपको दे दीजिए और इस exam को crack कर लीजिए तो आपकी जो परेशानिया है न वो चुटकियों में खत्म हो जाएगी और आपको किसी पर आश्रित नहीं रहना पड़ेगा मैं उन सभी बच्चों से भी कहना चाहता हूँ कि जो net pass कर लिया है उन्होंने और वो अपने आप में संतुष्ट हो चुके हैं मैं कहता हूँ कि आप net pass करके ज्यादा से ज्यादा असिस्टेंट प्रोफेसर की एक्जाम ही दे पाएंगे आपको PhD में तो fellowship मिलेगी नहीं लेकिन अगर आपने net pass कर लिया है तो कहीं ना कहीं आप में इतनी काबिलियत तो है कि आप जयारेफ भी pass कर लें तो मैं तो कहता हूँ आप हार मत मानिये और जब तक जयारेफ आपका pass ना हो तब तक लगे रहिए लगे रहिए और सिर्फ लगे रहिए और एक दिन ये सारा amount भी आपको मिल कर रहेगा और वीडियो के बीच में मैंने आपसे कहा था कि इस amount को कैसे बढ़ाया जा सकता है तो आपके लिए good news है शायद जब तक मैं वीडियो upload करूँगा तब तक इस HR का amount बढ़कर 9, 18 और 27% से बढ़कर 10%, 20% और 30% हो जाएगा इसके अभी मेरे पास कोई आधिकारिक सूचना नहीं है इसलिए मैंने पुराने patent पर ही वीडियो बनाई है लेकिन शायद मुझे लगता है कि जब तक इस वीडियो में upload करूँगा HR में high हो जाएगा और आपको HR Z category में 10% मिलेगा Y category में 20% मिलेगा और Z category में 30% मिलेगा अगर ऐसा कुछ होता है तो उसकी सूचना में आपको अपने टेलिग्राम चैनल पर जरूर दे दूँगा फिलहाल तो सिर्फ आप इतना ध्यान रखिए कि आपको किसी भी तरह से इस एक्जाम को पास करना है I hope आपको एफ वीडियो पसंद आई होगी मिलेंगे जल्दी एक उने इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ पत्रक के लिए देखते रहे हैं जयारे में पर सूजल नमस्ते